एक बार एक आदमी किसी राजा के दरबार पहुँचा और उसने कहा, महाराज, मेरे पास दो रत्न हैं, जिनमें से एक बेशकीमती हीरा और दूसरा साधारण कांच का टुकड़ा। यदि आपके दरबार में किसी ने यह बता दिया कि कौन सा कांच है और कौन सा सच्चा हीरा तो मैं ये हीरा आपके खजाने में दे दूँगा, अन्यथा आपको पाँच हज़ार स्वर्ण मुद्राएँ मुझे देनी होगी। राजा को ये चुनौती पसंद आई और दरबारियों को हीरे और कांच में फ़र्क करने का आदेश दिया। बड़े से बड़ा सूझबूझ वाला दरबारी आया, लेकिन कोई भी हीरे की परख नहीं कर पाया। अंत में राजा ने हार मान ली और उसे पाँच हज़ार स्वर्ण मुद्राएँ दी। अब वह आदमी दूसरे राज्य पहुँचा और वहाँ भी उसने यही शर्त रखी, लेकिन वहाँ कोई भी कोई फ़र्क नहीं कर सका और शर्त के मुताबिक राजा को पाँच हज़ार सोने की मुद्राएँ देनी पड़ी। इसी प्रकार वह आदमी कई राज्यों का भ्रमण करता और अपनी शर्त रखता। हर बार वह स्वर्ण मुद्राएँ जीतकर आगे बढ़ जाता। उस समय ठंड का समय था और एक राजा ने अपना दरबार खुले मैदान में लगाया था ताकि दरबारी धूप का आनंद लेते हुए कामकाज निपटा सके। वह आदमी दरबार में पहुँचा और अपनी शर्त दोहराई। यहाँ भी राजा ने उसकी चुनौती स्वीकार कर ली। राजा ने विद्वानों को भी असली और नकली हीरे में फ़र्क करने का आदेश दिया, लेकिन यहाँ भी कोई फ़र्क नहीं कर सका। राजा उदास हो गया और उसने खजांची को खजाने से पाँच हज़ार मुद्रा लाने का आदेश दिया। तभी एक दरबारी जो जन्म से अंधा था, उसने कहा, महाराज, खजांची को भेजने से पहले एक बार मुझे इन हीरों को परखने का अवसर दिया जाए। राजा तैयार हो गया और वह अंधा दरबारी बारी बारी से दोनों को छूकर एक टुकड़े की तरफ़ इशारा करके बोला, महाराज, ये है सच्चा हीरा और दूसरा वाला साधारण कांच का टुकड़ा है जिसका कोई मोल नहीं। हीरे वाले आदमी की आँखें चमकी और वह बोला, बिल्कुल सही कहा आपने, लेकिन आपने इसे पहचाना कैसे? उस अंधे आदमी ने जो जवाब दिया उसे सुनकर वहाँ राजा सहित सभी की आँखें खुली की खुली रह गई। वह बोला, जो भी सच्चा हीरा होता है वह धूप में भी ठंडा रहता है और जबकि साधारण कांच थोड़ी सी गर्मी मिलते ही गर्म होता है, बिल्कुल हम इंसानों की तरह। तो दोस्तों, स्टोरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.